हेलो आज का लेक्चर लेक्चर नमबर फाइव है मोडूल नमबर वन केमेस्ट्री में चल रहे थे वहाँ पर आज का लेक्चर में देखना था आपको डूल विहावियर आफ मैटर के बारे में पीछे हम लोग है जनबर अंसर्टिनिटी प्रेंस्पल का नुमेरिकल किये थे है आई हो आप लोग प्रैक्टिस किये हूंगे उसका तो डूल विहावियर आफ मैटर में देखते हैं लूइस डी ब्रोगली नैंटी ट्वैटी फोर में एक थियोरी प्रोपोज्ट किया था उसमें उन्होंने बताया था कि जो आपका आपका मैटर है वह किसके तरह भी है बोच पार्टिकल ंड देख लाइव लाइक प्रोपार्टिय जैट लाइक रेडियेशन यैनि यहाँ पे हम बोले तो ऐसा सिदय सिदी बोल सकते हैं कि उसका जो बेवललन्थ होता है इंवर्शली प्रpButional to the momentum का होता है जो wavelength होता है ange Park होता है का है inversely proportional किसका है momentum का है wavelength जो है inversely proportional किसका है momentum का है ठीक है तो suppose suppose a material particle having momentum P is associated with a wave of wave length lambda ठीक है then the relation between lambda and P क्या होगा दोनों के बीचे में relation तो inversely proportional गा ठीक है बेवलेंध है जो मोमेंटम का universally proportionल होता है तो आई छोपन यहां से किलियर होगा तो lambda is equal to अगर हम directly proportional हाते हैं यहां पर constant आता है जिसका नाम H है ठीक है यहनी Planck constant है जिसका value 6.6261 दस के पर माइनस 30 जूल पर सकेंड होता है तो लाइमडा इस एकल टू क्या हो गया एज अपॉन पी जहां एज का वैलू क्या है 6.626 गुट दस के पार माइनस कितना 34 जूल पर सकेंड होता है एही अर्ग की बात करें एज का वैलू ध्यान से सुनिएगा एज का वैलू अगर हम जूल पर सकेंड मिलेते हैं तो 6.626 गुट गुनि-10 के पार-36 Joule पर सकेंड लेकिन आगे नुमेर कल आने वाला है उसमें हम लोग और में बनाते तो 6.626 two-fold मैंदस-27 पर सकेंड होता है ठीक है अर्ग पर सकेंड होता है तो यह आपका अर्ग में है यह जूल में तो इस बात का खास ध्यान रखना है ठीक है चलिए तो यहां पर जो है प्लांक पर इस्टेंट है जो आप पीछे पड़े होंगे 6.626-36 Joule पर सेकेंड और पी क्या है जहां पी है आपका मोमेंटम और लैमडा क्या है बेवलेंथ लैमडा क्या है बेलन तो यहांपर इक्वेशन बन कहा रहा है जो इसका क्या प्रफोर्पोर्पोर्पोर्ष्णल टु मोमेंटम को नब कर दीए और डेरेक्ली नाम से जानते हैं तो और यहां पर एक चीज़ लिखा हुआ है कि जब कोई इलेक्टॉर्ण और्बिट में मोशन करता है तो यहां पर उसी को लाइन लिख दिया तो इसान सा सिंपल सा नुमेरकल है आपको यूज क्या क्या करना है देख लिजेगा ठीक है यहां से क्यूसन नहीं आगे वाले क्यूसन पूछे हुए है तो एक मेगा क्या फर्मूला आप जानते थे एज कल्टू एच नियू लैमड़ा न हाँ एच नियू होता था एच नियू ठीक है एच नियू का वैलू क्या होता था नियू का वैलू सी अपॉन लैमड़ा तो यहां पर पूट कर देंगे तो लैमड़ा नियू का वैलू क्या होगा एच नियू एच नियू एच बोले लिकिन लिख दिये लैमड़ा ठीक है एच सब्सक्राइब करेंगे एक मेगा इलेक्टिक बोल्ट इसलिए उपर ही लिखा दिये एक मेगा इसलिए उसको मल्टिप्लाइ कर देंगे इसका भैलू था और इंटू लाइट का भैलू बटा लैम्डा अर्ग से अर्ग केंसील ओठ हो गिया सम मीटर में आ जाएगा ठीक है तो लैम्डा का भैलू यहां से आ गिया बन पॉइंट कल्कुलेशर कर लीजिए गन बन दसके पर माइनस 14 मीटर ठीक है लैम्डा का भैलू आ गिया चली दूसरा क्यूर्शन देखते हैं कल्कुलेट दा इनर्जी पर फोटोन फोर रेडियेशन और बेवलेंथ 650 पिको मीटर ठीक है तो एक पिको मीटर इस गल्टू कितना होता है दस के पर माइनस 12 मीटर ठीक है इसका आपको इनर्जी निकालना है तो इनर्जी एक फोटोन का इनर्जी निकालना है तो इनर्जी इसको एच नियू होता है नियू का भैलू सी अपन लैम्डा सारा भैलू पूट कर दिये एच का भैलू पता था सी का भैलू पता था लैम्डा का भैलू पिको मीटर में द दिकत नहीं चली आते हैं एक की उसन पूछा हुआ है यहां बस 4000 नहीं तो एक्जाम में 3000 था ठीक है और जो 2021 वला में टीन था 22 वला में 4000 पर करके पूछा है ठीक है दोनों की उसन पूछ दिया से मिघूर्टब पूछ दिया फोटोन निखालना है इनर्जी ऑफ फोटोन कितना दिया हुआ था अंगस्ट्रम में दिया हुआ चार हजार अंगस्ट्रम है उसको हम लोग मीटर में कनवर्ट करेंगी तो एक एक अंगस्ट्रम होता है था दस के पर माइनस दस मीटर है तो 4000 हा तो 4000 गुने दस के पर माइनस 10 मीटर इनर्जी ऑफ वह फोटोन इस कल टू एचू कि अपन्ला capsule कि किटना होगी है एक सारे छारी फैल करेंजे यह का चैसा कुछ पूट कर लेंगे ने इसकी 6.6 3 गुने 10 के पर माइनस 34 दिया हुआ है और लेमडा का बालु दिया हुआ चारहाजार गुने 10 के पर माइनस 10 मेटर चलिक चलिकलेट करेंगे इनर्जी आगया इसको टोटल इनर्ची एक जूल का हुआ ना थे नंबर आफ फोटोन इनर्जी तो एक जूल में उसको जूल पर फोटोन से भागा देंगे जूल से जूल केंसल आट हो जाएगा फोटोन बचेंगा ठीक है तो नंबर आफ फोटोन यहां से निकाल निकालेंगे तोटल जो जूल का भैलू दिया हुआ था उसमें इस भैलू से भाग देढ़ेंगे ठीक है चली एक्टो मेंगनेटिक रेडियेशन आफ बेवलेंथ एक क्यूशन और है बेवलेंथ दिया हुआ है दो 242 सेनेम दो सो ब्याली सेनेम का मतलब नैनो मीटर मतलब एक नैनो मीटर मतलब किना होदा दस के पार माइनस नौ मीटर ठीक है इस जर्ष्ट सब्सेंट टो आयोनाइज सोडियम आयन कल्कुलेट आयोनाइजेशन इनर्जी ओफ सोडियम आइटम इन किलो जूल पर मूल सी का भैलू पता है एज का भैलू पता है फर्मूला लगाई यह हो गया अच्छा यहां पे कुछ थियोरी बताया गया है कि आयोनाइ ऑपनेजेशन धीओरि औरजियोम आयटम करते है इनर्जी ओफ फ्राइएके अर्फ-फ्रोन besलिंस सोडियम आइटम मिवाने मीन स्युल इस तो नियुकट लगे एं पता है सी का बहुता है यह कितना था 240 अम था ना दुसको दसक्राइब माइनस 9 से गुना कर दी क्योंकि एक नेनो मीटर एकमोल इसक्राइब तो इतना इतम हो गया तो इनर्जी पर मोल इंटू इनर्जी पर आइटम इंटू एने ठीक है अब यहां से इसका वैलू कितना था एट पॉइंट यह वला वैलू देखिए एट पॉइंट टू वन गुने दस के पर माइनस 90 इंटू और यहां पर एवागाड्रो नंबर होता है एवागाड्रो कॉंस्टेंट होता है ए एने मिस एवागाड्रो कॉंस्टेंट उसका वैलू से क्या कर देंगे मल्टिप्लाइ कर देंगे मतलब नहीं समझे ध्यान से सुनिए एक से सुनिए एक मोल इजकल टू होता है एक एने आटम्स यहनी उसका वैलू कितना होता है 6.02 गुने 10 के पॉइंटी थी आइटम्स य से मल्टिप्लाइ कर देना होऊगा किसी एक मोल का इनर्जी निकालना है तो उसमें किसने भी एटम आइटम्स लगे होंगे तो किसे कर देंगे आभ गाडो कि अब हम लोग कल से देखेंगे बहुत मॉडल अफ उक एमोटक diferente है सबसे ज्यादा इस शेप्टर का है सबसे ज्यादा ही logical करों करके दिखाएंगे तो ठीक है फिर बने रहें जोगquito brushed और वाइटली जैने इसको बोड प्रेदर बना बना करकर करके शिख़ाएंगी इसेटेन क错 दो यहां से सीम्पल सिम्पल एक सब सिर्गे सेटे हैं यह रखें ढरें भाव दोस्तीर लहाइं आफ आश्रेट उटेस पड़़ते